Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? I hope that you all are good. So guys, I am back again on my YouTube channel and आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल है क्योंकि आज से शुरू होने वाला है हमारा 21 डेज का gratitude journaling challenge. I know that you all are excited, right? Yes. So ये जो Gratitude Challenge मैं आपके लिए लेके आई हूँ, ये इसलिए लेके आई हूँ सो that आप डेली 5 से 10 मिनट ये एक्टिविटीज़ करने के लिए टाइम निकाल सकें, सो that आप 21 डेज़ के बाद अपने आप में एक एनर्जी शिफ्ट फील कर पाएंगे। बहुत सारे लोग हैं जिनके पास टाइम नहीं होता, वो स्टक होते हैं अपने कामों में एंड वो अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ अच्छा करना चाहते हैं, चेंज लाना चाहते हैं। सो ये Gratitude Challenge जो है 21 डेज़ का, ये आपको इस चीज़ में मदद करने वाला है। सो इसके लिए कोई भी ज़्यादा you know efforts नहीं लगेंगे। आपको चाहिए एक डायरी एंड पेन एंड आपको चाहिए 5 से 10 मिनट दिन का time. Before, uh, starting this gratitude challenge video, सबसे पहले I just want to request my viewers कि प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें एंड जो भी इस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना चाहता है आप उस तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाएं। सो, अब बात करते हैं हम Gratitude Challenge के बारे में। सबसे पहले मैं बता दूं ये मैं क्यों शुरू कर रही हूँ, because you know, आ, हम सब की लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, आ, जो ना हो तो हम अपनी लाइफ को एक स्मूथ वे से ना जी पाएँ, बट हम भूल जाते हैं डेली डेली thank you कहना उन सब चीज़ों को। तो ये ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस से मैं, अ, आप सबके साथ कनेक्ट करना चाहती हूँ और हम सब यूनिवर्स के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, सो that हम जितना थैंकफुलनेस प्रेजेंट करेंगे उतना ही और अच्छी चीज़ों को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर पाएंगे। सो ये एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है एंड I hope that आप सब इस इनिशिएटिव को लाइक भी करने वाले हो एंड इस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करने वाले हो। तो ज़रूर कमेंट में मेंशन करें जो भी इसमें पार्टिसिपेट। सो जल्दी से जान लेते हैं अब कि ये Gratitude Challenge प्रैक्टिस जो है ये आपको किस तरीके से बेनिफिट, अ, देने वाली है। फर्स्ट थिंग is that जो भी लोग डिप्रेस्ड हैं, जो भी लोग लाइफ में पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करना चाहते हैं, जो भी अपनी डेली लाइफ में स्टक है एंड जो लाइफ में you know एक अबंडेंस को अट्रैक्ट करना चाहते हैं, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करना चाहते हैं या किसी भी तरीके की एक स्पेसिफिक चीज़ को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, सो ये सारी चीज़ों का रिलेशन होता है आपकी एनर्जी से। जब हम जितना ज़्यादा थैंकफुलनेस you know होते जाएंगे, हम जितना thank you present करते जाएंगे, उतना ही ज़्यादा हम अपना ऑरा, अपनी वाइब्स को स्ट्रॉन्ग करते जाएंगे। सो, जब हम ये 21 डेज़ का चैलेंज करेंगे तो 21 डेज़ के बाद देखना आपकी एनर्जी में बहुत ज़्यादा शिफ्ट आएगा एंड आप बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव फील करोगे। सो गाइज, आज डे 1 है एंड चलिए स्टार्ट करते हैं डे 1 को। सो, आज है डे 1। सो गाइज, डे 1 का टास्क क्या है? डे 1 में आज आपने अपने जर्नलिंग में एक ऐसी एक्टिविटी लिखनी है, एक ऐसी चीज़ लिखनी है, एक ऐसा टास्क लिखना है जिसको करने से आपका मन बहुत ही खुश हो जाता है। मतलब आप जब भी अपने दिन में थका, थके होते हो, थकान होती है, आप रिलैक्स होना चाहते हो, तो आप वो एक्टिविटी करते हो।
फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि कई लोगों को साइकिलिंग करना बहुत पसंद है, तो सुबह सुबह वो साइकिलिंग करने जाते हैं, नेचर में जाते हैं, फ्लावर्स, एनिमल्स, प्लांट्स, इन सब के साथ कनेक्ट करके उनको बहुत ही अच्छा लगता है, राइट? तो अगर वो ये एक्टिविटी ना करें तो उनको ऐसा लगता है उनका दिन अधूरा है। And second example is that you know कई लोगों को जिम जाना बहुत पसंद है, फिटनेस का ख्याल रखना बहुत पसंद है, अगर एक दिन भी वो ना आ जाए तो उनको मायूस सा फील होता है, राइट? तो सबके अपने अपने अलग अलग टास्क हैं। आपकी कौन सी फेवरेट एक्टिविटी है? Do mention in your journal and and express your thankfulness and gratefulness कि वो एक्टिविटी आपकी लाइफ में है और आपका मूड जो है अच्छा हो जाता है वो एक्टिविटी को करने से। सो, आपने वो एक्टिविटी लिख ली डे वन में एंड आपने एंड में लिख दिया that you are grateful for that task and आप बहुत ही शुक्रगुजार हो कि आपकी लाइफ में वो चीज़ है एंड वो आपकी जो टास्क है वो आपकी लाइफ को बेटर कर रहा है। सो, ये था डे वन का टास्क। पाँच से दस मिनट लगेंगे एंड ज़रूर कीजिए एंड मेंशन कीजिए कमेंट में कि यस आपने टास्क अपना कर लिया है। एंड कल मिलेंगे हम डे टू वाले टास्क में। सो गाइज इस टास्क को बहुत ही प्योरिटी के साथ करो because you know you are not able to understand कि 21 डेज़ के बाद आपको कितना अच्छा लगने वाला है ये टास्क करके। So will see you guys tomorrow and day two के टास्क में। Till then enjoy your day one.